सो नभादर में जिला प्रशासन ने 27 कैदियों को पैरोल पर रहा किा जबकी 52 और कैदियों को छोड़े जाने की प्रक्रिया चल रही है असल में सुप्रेम कोट के आदेश के बाद राचे सरकात ने भी साथ साल से कम की सजा वाले कैदियों को पेरोल पर छोड़ने के निर्देश चारी किये थे नहाजा कल 27 कैदियों को जोड़ा गया जोटी 25 कैदियों को सुमवार को छोड़ा जाएगा आपको बता दे कि इस वक्त 914 कैदि जोएल में सजा काट रहे हैं जिसमें से कोई 24 कैदियों को छोड़ा जाएगा सो नमधर में जिला प्रशासन ने 27 कैदियों को पेरोल पर रहा किया जबकि 52 और कैदियों को छोड़े जाने की प्रक्रेया चल रही है असल में सुप्रेम कोड के आदेश के बाद राचे सरकात में 27 साल से कम की सजा वाले कैदियों को पेरोल पर छोड़ने की निर्देश चारी किये थे नहाजा कल 27 कैदियों को छोड़ा गया जबकि 25 कैदियों को सुमवार को छोड़ा जाएगा आपको बता दे कि इस वक्त 914 कैदी जेल में सजा काट रही है जिसमें से कोई 24 कैदियों को छोड़ा जाएगा चलो जाओ चलो जाओ आपको बतारू जाओ सोनभदर में जिला प्रशासन ने 27 कैदियों को पैरोल पर रहा किया जबकि 52 कैदियों को छोड़े जाने की प्रक्रेया चल रही है असल में सुप्रेम कोर्ट के आदेश के बाद राचे सरकात में 27 साल से कम की सजा वाले कैदियों को पैरोल पर छोड़ने की निर्देश चारी किये थे नहाजा कल 27 कैदियों को छोड़ा गया जबकि 25 कैदियों को सुमवार को छोड़ा जाएगा आपको बता दे कि इस वक्त 914 कैदी जेल में सजा काट रही है जिसमें से कोई 24 कैदियों को छोड़ा जाएगा चलो जाओ कैदी जेल में सजा काट रही है जिसमें से कोई 24 कैदियों को छोड़ा जाएगा चलो जाओ सोनभदर में जिलाप्रशासन ने 27 कैदियों को पैरोल पर रहा किया जबकि 52 और कैदियों को छोड़े जानी की प्रक्रेया चल रही है असल में सुप्रेम कोट के आदेश के बाद राचे सरकात में 27 साल से कम की सजा वाले कैदियों को पैरोल पर छोड़ने के निर्देश चारी किये थे नहाजा कल 27 कैदियों को छोड़ा गया जोटी 25 कैदियों को सुमवार को छोड़ा जाएगा आपको बता दे कि इस वक्त 914 कैदी जेल में सजा काट रही है जिसमें से कोई 24 कैदियों को छोड़ा जाएगा